Hi, math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो मैं आज आपसे the crease problem का the most basic approach discuss करना चाहता हूं। आपके पास क्वेश्चन नंबर वन है, रेफरेंस है जो पागल गाय एंड कोरा दोनों पे पूछा गया है, बहुत बार डिस्कस हुआ है। Question number two is from the Stackexchange जो आठ साल पहले वहां पे पूछा गया था और इसमें सेवन थाउजेंड व्यूज है। आप Stackexchange पे भी इसको आप गूगल करके देख सकते हो, बट मैं आज जो डिस्कस करूंगा आपसे बहुत बेसिक सा अप्रोच डिस्कस करूंगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले मैं आपसे दो बातें जानना चाहता हूं, क्या आपको ये पता है? देखिए, अगर आपके पास एक लाइन है और आपके पास एक पॉइंट है, इस पॉइंट का अगर मैं MIRROR IMAGE ड्रॉ करता हूं तो first concept is the mirror image. अगर आप किसी पॉइंट का किसी लाइन पे MIRROR IMAGE ड्रॉ करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है? इसका दो मतलब होता है कि distance of the object and distance of image same होते हैं। दूसरा, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करता है। आपको वो पता है ना, incidence line and reflective line, ये सब जो होती हैं। तो MIRROR IMAGE जब भी आप ड्रॉ करते हो किसी एक पॉइंट का किसी एक लाइन के अलॉन्ग, तो जो MIRROR IMAGE और ऑब्जेक्ट को मिलाने वाली लाइन होती है, ये ऑब्जेक्ट और इमेज को मिलाने वाली लाइन आपकी परपेंडिकुलर बाइसेक्ट होती है बाय द लाइन जो आपका मिरर है। आपको ये पता होना चाहिए। इसको हम लोग दूसरा बोल सकते हैं कि हम अगर इसको वर्चुअली मूव करके ऑब्जेक्ट ओ को उठा के आई पे शिफ्ट कर दे तो ये ओवरलैप कर जाएगा लाइन आपका। तो यही क्वेश्चन है MIRROR IMAGE के कॉन्सेप्ट का। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को देखते हैं MIRROR IMAGE के कॉन्सेप्ट से, एंड बाकी दो तीन कॉन्सेप्ट मैं बेसिक यूज करूंगा एंड सब खत्म हो जाएगा। तो अगर आपका मिरर ऑब्जेक्ट का और MIRROR IMAGE का कॉन्सेप्ट क्लियर है कि object distance and image distance are equidistance from the point of incidence ray का और परपेंडिकुलर बाइसेक्ट होते हैं, तो आपको ये पता है। इवन अगर आपका एक मिरर, ये आपका मिरर बना हुआ है एंड आपके पास यहाँ पे एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, इस पॉइंट ऑब्जेक्ट का अगर आप यहाँ पे इमेज ड्रॉ करते हो और इस दोनों लाइन को ड्रॉ करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए ये परपेंडिकुलर बाइसेक्ट होते हैं। बस छोटा सा कॉन्सेप्ट, इसी कॉन्सेप्ट के साथ मैं आगे बढ़ना चाहता हूं। अगर आप डिटेल कॉन्सेप्ट जानना चाहते हैं इसका तो आप प्लीज कार्ड को देख लीजिए। कार्ड पे मैंने Pythagoras के थ्रू बहुत सालों पहले इसको सॉल्व किया है। आज मैं बेसिक अप्रोच MIRROR IMAGE के थ्रू इसको सॉल्व करूंगा and that one is Similarity. तो चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ओके, तो आपके पास दिया हुआ क्या है, आपके पास एक rectangle है, फाइन। सो एक कोई भी rectangle आप ले लो, यू हैव अ rectangle जिसमें मान लो कि ये आपका ए है, this one is B, this one is C, this one is D, आपका rectangle है। एंड आपने ए पॉइंट को उठा के सी पॉइंट पे ले आया है, फोल्ड किया है कि एक क्रीज क्रिएट हो गया आपका। एंड इस क्रीज को मैं मान लेता हूं एम एन। देखना आपने किया क्या, बस अगर आप इसे समझ जाओगे तो पूरी तरह समझ जाओगे। आपने ए पॉइंट को उठा के सी पॉइंट पे ले आया है, मतलब जो आपका ये एम एन लाइन है ना एक्चुअली वो आपके मिरर की तरह एक्ट कर रहा है। A point comes to C point, ये पॉइंट अगर यहां पे आया है तो ये जो राइट हैंड साइड का, अगर मैं इस फिगर को थोड़ी देर के लिए यहां से हटा दूं तो आपकी इस क्रीज के right hand side and left hand side should be a mirror image. अगर आप इसको फोल्ड करके इसको अगर दो टुकड़े में बांट के इसमें डाल दोगे तो कंप्लीटली ओवरलैप हो जाता है।
कंप्लीटली ओवरलैप तभी होगा जब ए पॉइंट सी पे आएगा। तो आपको पता होना चाहिए A and C are the object as well as image of the same. अगर ये ऑब्जेक्ट इमेज है तो ये एम एन लाइन के थ्रू होगा, बिकॉज आपने पेपर को फोल्ड किया ना, पूरा का पूरा पेपर को उठा के आपने यहां से यहां डाल दिया, मतलब ये ए पॉइंट पूरा का पूरा रोटेट होकर यहां पे आ गया है। तो ये एज अ जो पहले ऑब्जेक्ट था अब इमेज की तरह क्रिएट कर रहा है, तो यहां पे 110% 90 डिग्री बनेगी। अगर ये लेंथ आपका एक्स है तो ये लेंथ आपका एक्स होगा, आपको पता है। सो मैं इस पॉइंट को ओ नाम देता हूं। ए ओ इज एक्चुअली अगर मैं एक्स मानूं तो ये भी मेरे को एक्स मिलेगा। अगर यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर नहीं क्लियर है तो आप पेपर को उठाइएगा, फोल्ड कीजिएगा और देखिएगा एकदम मिरर की तरह दिखता है। पेपर को फाड़िएगा आप, एक दूसरे के ऊपर डालिएगा, वो आपका एक्चुअली लाइन ऑफ सिमेट्री की तरह एक्ट करता है। बट लाइन ऑफ सिमेट्री में होता है क्या, फोल्ड करने पे एक दूसरे पे ओवरलैप करते हैं। ये सिमेट्रिकल है बट इमेज के थ्रू में है। आप इसको देखना, आप करके देखना कि आप एक rectangle पेपर लेना, इसको उठा के यहां डालना और जो लाइन बनेगी जिसको हम लोग क्रीज बोलते हैं उसको फाड़ देना, ये पेपर यहां पे ओवरलैप कर जाता है बिकॉज सारे डिस्टेंस आपके सेम होते हैं। B M equal to N D होगा, ये दोनों लाइन सेम है, ये लाइन सारे सेम दिखते हैं आपको। तो अगर आप यहां पे 90 डिग्री विजुलाइज कर पाए या मैं आपको विजुलाइज करवा दिया तो क्वेश्चन बहुत ईजिली है। चलिए, ये एंगल आपका कितना है, ये एंगल आपका 90 है, ये भी 90 है, बहुत बहुत सही है। ये एंगल थीटा है तो ये एंगल थीटा होगा because parallel line alternate angle. तो मैं बोल सकता हूं कि मेरे 90 डिग्री 90 डिग्री और दो एंगल्स कॉमन है, तो बाई एंगल एंगल ये ट्रायंगल्स, ट्रायंगल कौन सा, A O N, triangle similar है, ए पे थीटा है तो सी पे और बी ए का। देखिए ये दोनों ट्रायंगल्स आपके क्या है, सिमिलर है। मैं फिर से आपको बताता हूं, angle A is theta, angle C is theta, angle O and angle B is 90 degree, similarity आपको ये पता है। अगर सिमिलर है तो मैं लिख सकता हूं अगर मैं ऊपर से ए ओ लूं तो नीचे से मुझको सी बी लेना होगा, अगर आप ऊपर से ए एन लीजिए तो नीचे से आपको सी ए लेना होगा, ओ एन लूंगा तो यहां से मैं क्या लूंगा, बी ए लूंगा। हमें ये देखना है। अब हमें देखना है कि हमें पता क्या क्या है। तो बॉस आपके पास क्या ए ओ है? ए ओ है। A O is what? A O is X, जो मैंने यहां पे माना है ये एक्स है। आपके पास सी बी है, क्या आपके पास सी बी है? सी बी को एल मान लीजिए, तो एल क्या है? एल इज अ लाइन जिसके अलोंग क्रीज बन रहा है। एल इज अ लाइन जिसके अलोंग क्रीज बन रहा है। A N, this one is N. क्या ए एन का रोल है? अभी मुझको ए एन का कोई मतलब नहीं है। सी ए, सी ए का भी मतलब नहीं है, तो मैं इस सिमिलैरिटी के इस रेशियो को हटाता हूं। व्हाट इज ओ एन? देखो ओ एन इज अ क्रीज का length, O N is a crease का लेंथ। अब ये क्रीज का लेंथ क्या है? मैं इस क्रीज को सी बाई टू मानता हूं। क्यों मैंने हाफ माना? एम एन का ये हाफ होगा। क्या आप ये विजुलाइज कर पा रहे हैं? चलो मैं आपको फिर से विजुलाइज करवाने की कोशिश करता हूं। यहां देखिए 90 है तो यहां भी 90 है, यहां थीटा है तो यहां भी थीटा है, तो आप बोल सकते हो triangle A O N, triangle A O N is congruency हम लगा सकते हैं। पहले सिमिलैरिटी में मैं बात करता हूं, सी ओ एम के सिमिलर है because angle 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 हमारे सेम हो रहे हैं एंड मुझे पता है A O line is equal to O X line, तो ये सिमिलर होगा एंड सिमिलर के साथ साथ कॉन्ग्रुएंट भी होगा। अगर कॉन्ग्रुएंसी होगी तो O N and O M हमारा इक्वल है, पता होगा इक्वल होगा, तो ये क्रीज का क्या होगा, हाफ होगा। मैं क्रीज को सी मान रहा हूं, तो मैं इसको लिखता हूं crease by two. What is B A? B A को हम ब्रेथ मान लेते हैं, ब्रेथ ऑफ द rectangle. तो एल जिसके अलोंग वो कटा है, बी दूसरा साइड है, तो यहां से जो सी निकलेगा आपका, एंड आपको शायद Similarity पता है, तो सी को अगर आप सॉल्व कीजिएगा तो C is equal to two B X upon L, यही होगा। मैं यहां से सी को लिख सकता हूं, सी तो क्या है, बी बाई एल है, and two X is what, two X is the diameter of the rectangle. तो ये आपका फाइनल आउटकम हो गया है जो आपको पता होना चाहिए। तो मैं फाइनली लिख सकता हूं length of crease is equal to breadth upon L, L जिसके अलॉन्ग क्रिएट होता है, L square plus B square is the final outcome. And मैं चाहता हूं कि आप प्लीज इस स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर लो, अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट आउटकम है। C is equal to length of crease equal to B upon L, L का है जिसके अलोंग आप क्रिएट करते हो under root of the diameter rectangle का। बस इतना ही। मैं आपको फिर से रिपीट करना चाहता हूं, this is MIRROR IMAGE, ये दोनों मेरा इक्वल है, ये दोनों इक्वल है due to the Similarity. Theta theta 90 90 से हमने रेशियो लिखा, इस रेशियो पे हमने सॉल्व कर दिया। Length of the crease equal to B by L into diameter, यही मेरा फाइनल आउटकम है और बहुत बेसिक सा अप्रोच है। अगर आपको ये पता है या ये कॉन्सेप्ट पता है तो क्वेश्चन को आप hardly with in minute solve कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं one by one. Question number first को देखिए आप, आपके पास एक क्या है, 4 सेंटीमीटर बाई 3 सेंटीमीटर का rectangle है। मैंने एक rectangle ड्रॉ किया जो कि मेरा क्या है, 3 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर। आपने इसको विड्थ के अलोंग फोल्ड किया, फोल्डेड अलोंग द विड्थ, मतलब आपने यहां से उठा के यहां डाला है, यहां पे क्रीज क्रिएट हुई होगी। आपको लेंथ ऑफ क्रीज चाहिए, length of crease is equal to 3 divide by 4 into 5 equal to 15 by 4। यही हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। बिकॉज हमने विड्थ के अलोंग फोल्ड किया है तो क्रीज जो आपकी होगी अलोंग लेंथ दोनों साइड क्रिएट होगी। L is equal to this divide by जिसके अलोंग फोल्ड हुआ है डायमीटर 3 और 4 का डायमीटर जो होता है, अगर आप Pythagoras से भी निकालना चाहिए तो 3 एंड 4 का डायमीटर आपका 5 होता है। पुट कर दिया, आंसर आ जाएगा। विद इन 10 सेकंड क्वेश्चन आपका ये सॉल्व हो जाएगा। तो हमने पहला क्वेश्चन सॉल्व किया है। सेकंड क्वेश्चन जो Stackexchange का था, मैं उसको फिर से सॉल्व करता हूं आपके लिए। तो चलिए इस मैथ एक्सचेंज के प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। Stackexchange का तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, शायद ओलंपियाड में दिख सकता है या जैट जैसे एग्जाम में दिख सकता है, बेसिक एग्जाम में तो नहीं दिखना चाहिए। इसमें दिया क्या है आपका, ये लेंथ है और ये आपका ब्रेथ दिया हुआ है और ये आपका क्रीज है, यहां तक ठीक है। और हमने देखा है कि length of crease equal to B by L into under root B square plus L square होता है।
अब मैं स्क्वायरिंग बोथ द साइड करता हूं तो यहां क्या दिखता है बी एल स्क्वायर, यहां दिखेगा B square by L square, यहां दिखेगा क्या आपका B square plus L square. अब मैं इस बी स्क्वायर को यहां डिवाइड करता हूं, इसको यहां डिवाइड करता हूं, तो ये दिखेगा L square upon B square equal to B square upon L square plus ये जो दिखेगा ये दिख जाएगा वन। अगर आप एल बाई बी को एक्स मानते हैं, चलिए, तो ये आपका दिखेगा एक्स स्क्वायर इक्वल टू, यहां पे भी स्क्वायर आपका दिखेगा, ये दिखेगा one by x square plus one. अगर मैं इसको उधर लेके आऊं तो ये दिखेगा x square minus one by x square equal to one. देखिए ये बहुत फेमस है, आप इसको क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व कर सकते हैं। एक्स को मान लीजिए वाई, तो y minus one by y equal to one, ये बहुत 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 ज्यादा फेमस है वाई। और क्यों फेमस है मैं आपको बताता हूं। Minus one equal to zero, यहां से जो y का वैल्यू होता है होता है one plus minus under root b square plus four a c divide by two. Y क्योंकि ज्योमेट्री है तो वो दिखता है क्या है, root five plus one divide by two, और ये root five plus one divide by two value y का है, और यहां पे मैंने एक्स स्क्वायर को वाई माना है, तो जो एक्स का वैल्यू होगा वो होगा under root root five plus one divide by two, इसे मान के रखिएगा। और ये रूट फाइव प्लस वन का वैल्यू क्या है आपको पता है, root five plus one equal to five, जो कि गोल्डन रेशियो है। तो इस क्वेश्चन में जो आंसर होता है वो होता है root five is to one और ऑप्शन नंबर डी। बहुत सही क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये एक one of the olympiad question हो सकता है आपके लिए, one of the conceptual question हो सकता है। बेसिक एग्जाम में तो नहीं पूछे जाने चाहिए, अगर किसी बेसिक एग्जाम में पूछा जा रहा है तो क्वेश्चन सेटर आपसे बड़ा, बहुत बड़ा बेवकूफ है। तो ये बट आपको एक काफी अच्छा क्वेश्चन एक्सप्लोर करने को मिला है, तो ये एक अच्छा क्वेश्चन नहीं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैंने आपके सामने पूरा कॉन्सेप्ट डिस्कस किया, one by one step discuss किए हैं। मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को खत्म होने के बाद फिर से सोचो कि क्या-क्या हुआ है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए खुद से प्रयास कीजिए। और फाइव वैल्यू एक इंपॉर्टेंट वैल्यू है ज्योमेट्री का जो हमेशा आपके साथ दिखता है। तो answer of this question is option number D, root five plus one divide by two, और यही हमारा आंसर है इज टू वन, बिकॉज वो आपका ब्रेथ वन है, और यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है। So this is the best question with the best approach and the basic approach मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर आप बहुत कुछ सीखना चाहते हैं तो प्लीज बने रहिए हमारे साथ। क्वेश्चन जब भी आए तो पॉज करके सॉल्व कीजिए, नोट डाउन कीजिए और अपने एग्जाम में अपना बेस्ट दीजिए। अगर आप बैचेस के बारे में जानना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो या आप साइट को एक्सप्लोर कर सकते हो न्यू कमिंग बैचेस के लिए। तो God bless you, happy learning and bye bye.